शावन का महिना आते ही देवघर में सरधालों की भीड़ लग जाती है। अलग-अलग राजियों और सेहरों से लोग बाबा भोलेनात के दर्शन करने आते हैं। एक समय था जब यहां आना बहुत कठिन हुआ करता था। जंगल, पहाड, पत्रीले रास्ते को पार करके कई दिन के कठिन यात्रा के बाद भक्त यहां पहुँच पाते थे। पर अब बिहार और छारखंड की सरकारों के और से कई वेवस्ता की जाती है ताकि सी भक्त आसानी से देवघर पहुँच सके। बैजनात धाम जाने के लिए हवाई, रेल और सडक तीनों मार गए आप अपनी सुविधा अनुशा किसी भी मात्यम से बाबा धाम पहुँच सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको पताएंगे, अकर आप बाबा के दर्सन करने के लिए देवघर आने का प्लान बना रहे हैं, तो यहाँ तक आने और जाने में कुल कितना खर्च आएगा है। क्या सोराइसिस कहर बरपा रहा है आपके दैनिक जीवन पर? अब और नहीं, सोराइसिस का सफल इलाज पाएं। स्कीवा कैपसूल और स्कीवा तेल तवचा रोग के खिलाफ अपेक्षित प्रभावकारिता प्रदान करते हैं। डॉक्टरों द्वारा अत्यधिक विश्वस्निय और व्यापक रूप से उप्योग किये जाने के कारण वे उच्छ संतुष्टी और उतक्रिष्ट परिणाम देते हैं। अभी संपर्क करें। आपको बता दें, अगर आप ट्रेन से देवघर आते हैं, तो देवघर आने का खर्च आपके सहर से देवघर की दूरी और टिकट के क्लास पर डिपेंड करता है। इसलिए हम आपको कुछ प्रमुक सहरों से देवघर आने वाली रेल गाड़ी के किराय के बारे में सबसे सस्था सबसे पहले बताते हैं। अगर आप राची से देवगर आते हैं तो आपको Intercity Express और धुमका Intercity Express ट्रेन से आना होगा Intercity Express का Slipper Class 215 रुपे, 3 AC Coach 575 रुपे, जबकि 2 AC Coach 815 रुपे और 1 AC Coach 350 रुपे वहीं दुमका Intercity Express में 2nd Class 130 रुपे, चेयर कार 445 रुपे लगेंगे अगर आप भागलपूर से देवगर आते हैं तो आपको अगर तल्ला देवगर एक्सप्रेस जिसमें Slipper Class 145 रुपे और 3 AC Coach 550 रुपे लगेंगे और अगर आप पटना सहर के रहने वाले हैं तो पटना से देवगर के लिए कोई Direct Train उपलब्ध नहीं है देवगर एस्टीशन से ठीक पहले चैसीडी एस्टीशन तक बहुत सी ट्रेने आती हैं चैसीडी जंक्सन से देवगर की तूरी मात्र 7 किलोमीटर है आपको चैसीडी जंक्सन से देवगर के लिए ओटो या बस अराम से मिल जाएगा पटना से जसीडी आने वाली ट्रेनों में पाटली पुत्र एक्सप्रेस विभूती एक्सप्रेस एक्तादीश सामिल है आपको बता दे पाटली पुत्र एक्सप्रेस में स्लिपर क्लास 170 रुपे वहीं 3 AC कोच 505 रुपे जबकि विभूती एक्सप्रेस में स्लिपर क्लास 200 रुपे, 3 AC कोच 555 रुपे, 2 AC कोच 760 रुपे है जदी आप दिल्ली से देवगर आने का प्लान कर रहे हैं तो यहां भी आपको कोई डायरेक्ट ट्रेन उपलब्द नहीं है आप दिल्ली से चैसीडी जंक्सन बाबा बैदनाथ धाम देवगर हम सफर एक्सप्रेस से आ सकते हैं इस ट्रेन से आने पर स्लिपर क्लास के लिए 655 रुपे, 3 E कोच के लिए 1610 रुपे और 3 AC कोच के लिए 1720 रुपे का टिकट कटाना होगा ट्रेन के अलावा सडक मार्क से देवगर आने का सबसे बड़ा मद्यम बस है आपके सहर या राज्य से सरकारी या नीजी बस देवगर के लिए मिल जाएंगे अगर आप राची और पटना से देवगर आते हैं तो बस से जाने का किराया लगभग 400 रुपे से 1000 रुपे तक है इसमें AC और non AC बसे भी सामिल है स्लिपर और non स्लिपर दोनों बसे देवगर तक चलती है लगभग इतना ही किराया पटना से देवगर का भी है हलंकि देवगर के लिए सरकारी बसे भी उपलब्द है और इसका किराया भी आपके सहर से देवगर के दूरी पर निर्वर करता है वहीं अगर आप हवाई मार्क के माध्यम से देवघर आते हैं तो बता दें राची से देवघर के लिए इंडिगो की नौन स्टॉप फ्लाइट है या 12-35 बजे उडान भरती है और 1-35 बजे देवघर पहुचा देती है इसका किराया 25 सो रुपए है जबकि पटना से देवघ का किराया 28 सो रुपए है अगर आप दिल्ली से देवघर इंडिगो की नौन स्टॉप फ्लाइट से 11 बज कर 30 मिनट उडान भरेंगे तो आप 1-15 में देवघर पहुच जाएंगे इसके लिए आपको 6,700 का किराया का भुक्तान करना होगा वहीं अगर कोलकाता से देवघर क के बीच इंडिगो की नौन स्टॉप फ्लाइट उपलब्ज है या फ्लाइट 10 बजे उडान भरती है और 10 पचपन में देवघर पहुचा देती है किराया 45,000 रुपए है अगर देवघर सहर में आसपास जाने की किराया की बात करें तो यहां देवघर से जसीडी तक 20 रु जबकि देवघर से कबोवन 25 रुपए और देवघर से बल्या चोक तक 25 रुपए देवघर से चोपा मोड तक 25 रुपए देवघर से देविपूर तक 30 रुपए बकलगभक ऐसे ही किराया है इन सब के अलावा देवघर में रहने और खाने को लेकर भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी परसासन दुआरा जिले में सरधालुगों के लिए ठेहरने की वेवस्ता की है साथ ही मात्र 40 रुपए में भरपेट खोजन की वेवस्ता की जाती है या पूरी तरह से शात्वी खोजन होता है तो उम्मित करता हूं दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लग अच्छी लगगों की वेवस्ता की लिए बड़ से शात्र 40 रुपए में भरपेट की जात्वी लगगों की जात्यू अच्छी बड़को यह जात्यू झात्यू पूरी दोस्तों आपको जात्यू झाल झाल